हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप PCR और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी के जरिए आप अपने ऑप्शंस ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग के जरिए रेगुलर इनकम कमाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे PCR और implied volatility that means to IV को कंसीडर करना पड़ेगा। अगर आप इन दोनों को कंसीडर किए बिना ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो आप ज़्यादा लंबे समय तक अपने ऑप्शंस ट्रेड से प्रॉफिट नहीं बना सकते हैं, आप रेगुलर बेसिस पे प्रॉफिट नहीं बना सकते हैं। अगर आपको ऑप्शंस ट्रेडिंग से एक सेकेंडरी इनकम चाहिए, एक रेगुलर बेसिस पे दूसरा इनकम चाहिए, तो उसके लिए आपको PCR और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी को कंसीडर करना पड़ेगा। तो ये हमें बताएगा क्या? PCR और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी आपको कॉल्स जनरेट करके नहीं देगा, लेकिन ये आपको मार्केट के सेंटिमेंट को बताएगा। ये आपको बताएगा कब आपको पुट ऑप्शंस बाय करना प्रेफर करना है और कब आपको कॉल ऑप्शंस बाय करना प्रेफर करना है। यानी ये आपको ओवरऑल मार्केट के बारे में आइडिया दे देगा कि मार्केट का सेंटिमेंट कैसा है, उसके बेसिस पे आप क्या ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हो। उसके बाद आपको कहाँ पे एंट्री लेना, कहाँ पे एग्जिट करना, उसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं और हमने ऑलरेडी इंप्लाइड वॉलेटिलिटी और पीसीआई के ऊपर दोनों पॉइंट के ऊपर सेपरेट वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखे हैं। अगर आपने वो सारा वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं, दोनों वीडियो आपको बैक टू बैक देखने को मिल जाएगा। तो चलिए इसको हम समझते हैं और देखते हैं कि इसका इस्तेमाल हम OPTIONS TRADING में कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कुछ पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं, वो हमें दिखा देगा कि PCR और IV के बीच में क्या रिलेशन है। फिर हम इसको और सिंपल तरीके से टेबल में समझने की कोशिश करेंगे, फिर आप वहां पे आसानी से समझ जाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम इसको थोड़ा डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले अगर आपका PCR इंक्रीज कर रहा है, यानी PCR आपका ऊपर जा रहा है, इसके साथ साथ अगर आपका IV भी ऊपर जा रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि पुट साइड की तरफ देख सकते हैं, पुट साइड की तरफ आपका एक्टिविटी इंक्रीज कर रहा है। और जब IV इंक्रीज होता है तो क्या वो इंक्रीज करता है, इसके साथ साथ रिस्क फैक्टर भी इंक्रीज होता है। यानी आप IV को एज अ रिस्क भी काउंट कर सकते हैं। अगर IV इंक्रीज हो रहा है तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि रिस्क फैक्टर भी इंक्रीज हो रहा है। और ये क्या साइन होता है, ये मार्केट के लिए क्या साइन होता है, बियरिश साइन होता है। तो ऐसे में आप कौन सा ट्रेड लेंगे जब मार्केट आपका बियरिश साइन दे रहा है? तो ऐसे में अगर आप कॉल ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करेंगे तो आप क्या रहेंगे, आप नुकसान में रहेंगे। तो ऐसे में आपको सेल साइड की तरफ जाना, यानी आपको पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर करना या फिर कॉल ऑप्शन सेल करना प्रेफर करना। तो ये आपको ओवरऑल आइडिया दे रहा है कि अगर आपका PCR इंक्रीज हो रहा है और उसके साथ साथ IV भी इंक्रीज कर रहा है तो ये आपको क्या साइन दे रहा है कि मार्केट बियरिश होने वाला है और आप बियरिश मार्केट के अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शंस में ट्रेड लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। पहला कंडीशन ये हो गया। दूसरा, अगर आपका PCR इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ जो IV है वो अगर आपका डिक्रीज कर रहा है, तो ये हमें क्या इंडिकेशन दे रहा है? ये हमें इंडिकेशन दे रहा है कि जो एक्टिविटी है वो अभी भी पुट साइड की तरफ इंक्रीज हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे रिस्क फैक्टर आपका कम हो रहा है। मतलब अगर रिस्क फैक्टर कम हो रहा है तो पुट साइड की तरफ जो एक्टिविटी होगा वो जनरली किसका एक्टिविटी होगा, वो होगा आपका पुट राइटर का, यानी पुट साइड की तरफ हमें राइटिंग देखने को मिलेगा और पुट राइटर्स का मार्केट में एंट्री करना वो क्या साइन होता है, वो जनरली आपका बुलिश साइन होता है, इसलिए यहाँ पे हमें बुलिश सिग्नल प्रोवाइड करता है। बुलिश सिग्नल कब मिलता है, जब आपका जनरल टर्म्स में PCR इंक्रीज करता है, उसके साथ साथ IV डिक्रीज करता है, और ये कंडीशन आपको जनरली 70 टू 80% सेटिस्फाई करता है। अगर आप सोचेंगे ये कंडीशन आपका 100% सेटिस्फाई करेगा तो ऐसा नहीं है, कभी-कभी एक्सेप्शन केस भी आ जाता है जब कोई पार्टिकुलर न्यूज़ हो या फिर कोई बड़ा इवेंट हो, तो उस टाइम पे ये जो सिचुएशन है ये आपको फेल होता हुआ दिख सकता है, तो उस टाइम पे ये सिचुएशन आपको इस्तेमाल नहीं करना, ये सिचुएशन आपको नॉर्मल मार्केट कंडीशन में ही इस्तेमाल करना, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। उसके बाद तीसरा कंडीशन क्या है कि अगर आपका जो PCR है वो आपका डिक्रीज कर रहा है, यानी PCR अगर आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, उसके साथ साथ अगर आपका IV भी डिक्रीज कर रहा है, यानी PCR और IV दोनों डिक्रीज कर रहा है, ये हमें क्या बताता है, ये हमें बताता है कि यहाँ पे अनवाइंडिंग हो रहा है। अनवाइंडिंग किसका हो रहा है, अनवाइंडिंग हो रहा पुट का। मतलब इसको आप कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं, पुट का अनवाइंडिंग का मतलब क्या है, मतलब यह है कि मार्केट आपका बॉटम आउट हो रहा है, यानी जब मार्केट आपका बॉटम बना रहा होता है तो वो क्या साइन होता है, वो साइन होता है कि रिवर्सल का, यानी मार्केट आपका सपोज that यहाँ पे आपका मार्केट बॉटम बना रहा है इस तरीके से, इस तरीके से, उसके बाद क्या होगा, मार्केट आपका ऊपर साइड की तरफ जाएगा, जैसे यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन कंप्लीट होगा तो, तो इसको हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, इसको हम as a bullish sign trade कर सकते हैं, यानी ये भी आपका क्या साइन दे रहा है, ये भी आपका बुलिश साइन दे रहा है, यानी मार्केट के बॉटम फॉर्मेशन का हिंट कर रहा है। और जब आपका मार्केट का बॉटम फॉर्मेशन होता है तो उस टाइम पे आप क्या करोगे, उस टाइम पे आप सेंटिमेंट बुलिश है, आप क्या करोगे, बुल मार्केट के अकॉर्डिंग आप ऑप्शंस में ट्रेड करना प्रेफर करोगे। लास्ट कंडीशन क्या, फोर्थ कंडीशन, अगर आपका PCR डिक्रीज कर रहा, ठीक है, उसके साथ साथ अगर आपका IV इंक्रीज कर रहा, IV इंक्रीज करने का मतलब क्या है कि यहाँ पे आपका जो रिस्क फैक्टर है वो इंक्रीज कर रहा है। दैट मीन्स टू जो पुट है वो क्या कर रहा है, पुट अपना कवर्ड कर रहा है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, पुट कवरिंग हो रहा। पुट कवरिंग होने का क्या मतलब है कि मार्केट आपका एक पार्टिकुलर लेवल जाने के बाद वापस से क्या होगा, गिरना स्टार्ट होगा, यानी market will fall again once the Covering is done with up, मतलब यहाँ पे आप इसको शॉर्ट कवरिंग से कंपेयर कर सकते हैं। अगर मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ गिर रहा, बहुत ज़्यादा नीचे गिर रहा, तो कुछ लोग प्रॉफिट बुक करेंगे और जो लोग सेल किए हैं वो क्या करेंगे, बाई करके प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट करेंगे। और जब बाई करेंगे तो मार्केट आपका क्या होगा, शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा सा टाइम के लिए ऊपर जाएगा, लेकिन आप उसको पॉजिटिव सेंटीमेंट नहीं बोल सकते हो। जैसे आप यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हो, मार्केट गिर रहा, इसके बाद छोटा सा यहाँ पे क्या आता है, ये आपका शॉर्ट कवरिंग आता है, इसके बाद मार्केट आपका वापस से फ्रेश गिरावट दिखाता है। तो ये जो फेज होता है इसको हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम बुलिश काउंट नहीं कर सकते। ये आपका क्या काउंट होगा, बियरिश काउंट होगा। लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा सा सावधानी के साथ ट्रेड लेना, क्योंकि जो शॉर्ट कवरिंग होगा वो कहाँ तक होगा वो पता कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। उसके ऊपर हमने वीडियो बना रखा है, उसके जरिए आप फाइंड कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ चार सेंटीमेंट है मार्केट का, जिसके जरिए आप क्या कर सकते हैं, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी और PCR को यूज करके ऑप्शंस में बहुत हद तक अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। ये मेन काम क्या करेगा, ये आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करने का काम करेगा। तो चलिए इसको अब हम टेबल के जरिए और आसानी से समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, अब आप, आपके सामने एक सिंपलेस्ट फॉर्म यहाँ पे अवेलेबल है, ये टेबल आप यहाँ पे देख सकते हैं। इससे सिंपल आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। मैंने पहले आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट सिचुएशन बताया ताकि यहाँ पे आपको थोड़ा सा समझने में आसानी हो। डायरेक्ट मैं यहाँ पे आपको ले आता तो यही चीज़ आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता। तो पहले मैंने जो डिफिकल्ट पोर्शन था वो मैंने आपको डिटेल से बता दिया, यानी मैं आपको ये चारों सिचुएशन ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया। अब यहाँ पे आप इसको सिंपलेस्ट वे में समझ सकते हैं। सबसे पहला सिचुएशन क्या था, PCR इंक्रीज कर रहा था, आईवी इंक्रीज कर रहा था, सेंटीमेंट क्या है, बियरिश सेंटीमेंट है। क्यों बियरिश सेंटीमेंट है उसका ऑब्जर्वेशन यहाँ पे आपको दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे पुट एक्टिविटी इंक्रीज होगा और उसके साथ साथ यहाँ पे क्या हो रहा है, रिस्क फैक्टर भी आपका इंक्रीज हो रहा है। और जब मार्केट में रिस्क फैक्टर इंक्रीज होगा तो उसको हम लोग बुलिश मार्केट नहीं बोल सकते हैं। लोग क्या करेंगे, लोग पैनिक में आते हैं और वहाँ से मार्केट से निकलना चाहते हैं। एज ए रिजल्ट मार्केट आपका बियरिश बन जाता है, जैसे कि अभी है। उसके बाद अगर आपका PCR इंक्रीज कर रहा है और आईबी डिक्रीज कर रहा है, आईबी डिक्रीज करने का क्या मतलब है कि रिस्क यहाँ पे कम हो रहा है, और रिस्क कम होता है मतलब क्या है कि पुट राइटर्स एंट्री करते हैं और वो मार्केट के लिए कौन सा सिग्नल लेता है, बुलिश सिग्नल लेता है। इसलिए यहाँ पे हमने इसको बुलिश सिग्नल जनरेट किया। एकदम सिंपल यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपका PCR नीचे जा रहा है उसके साथ साथ आईबी भी नीचे जा रहा है, यानी आईबी नीचे जाने का मतलब क्या है कि रिस्क कम हो रहा, और जब भी आईबी आपका नीचे जाता है वो जनरली क्या लाता है, बुलिश मार्केट आपका लाता है। तो यहाँ पे आपका क्या हुआ, ये आपका बुलिश मार्केट हो गया। क्यों बुलिश मार्केट हो गया, क्योंकि यहाँ पे पुट राइटर्स का अनवाइंडिंग हुआ, यानी मार्केट यहाँ पे अपना बॉटम फॉर्मेशन कर रहा है और बॉटम फॉर्मेशन करने के साथ ही वो क्या दिखाएगा, अपसाइड मोमेंटम दिखाएगा। यानी यही वो फेज होता है जहां पे बड़े बड़े ऑपरेटर्स एक्युमुलेट करते हैं। इसी को आप एज ए एक्युमुलेशन जोन भी समझ सकते हैं, जहां पे मार्केट आपका बॉटम फॉर्मेशन करता है, उसके बाद मार्केट आपका अपसाइड मोमेंटम दिखाता है। अपसाइड मोमेंटम में बहुत कम लोग एंट्री करके प्रॉफिट बना पाते हैं। एंट्री करने का सही जगह है जहां पे मार्केट बॉटम फॉर्मेशन कर रहा है, और उसका आइडिया कहां से मिलेगा, उसका आइडिया मिलेगा आपको PCR और इंप्लाइड वॉलेटिलिटी के जरिए। तो यहाँ पे आपको बहुत क्रूशियल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ जो कि जनरली नहीं मिलेगा। ये बड़े-बड़े ट्रेडर्स इस्तेमाल करते हैं, वो जनरली छोटे ट्रेडर तक ये इन्फॉर्मेशन पास करना नहीं चाहते हैं, लेकिन मैं आप तक ये इन्फॉर्मेशन पास कर रहा हूँ ताकि आपको भी ये सारा इन्फॉर्मेशन हो।
आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन गैदर करना पड़ेगा और इसका इस्तेमाल ट्रेडिंग में करना पड़ेगा। सिर्फ सीखने से ही मतलब नहीं है, आपको इस्तेमाल करना भी आना चाहिए, इंप्लीमेंटेशन भी आना चाहिए, तभी जाके आप उसका रियल टर्म्स में इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इसका भी आप पेपर ट्रेडिंग कीजिए और जब मार्केट आपका डिफरेंट सिचुएशन क्रिएट करता है तो उस टाइम पे आप हमारा वीडियो जाके देख सकते हैं कि उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग कौन सा वीडियो फिट बैठेगा। और अगर आपको ये सारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि हम इस तरह के और भी वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे बनाते रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे तीसरा सिचुएशन क्या था, जहाँ पे PCR और IV आपका दोनों नीचे जा रहा था और मार्केट आपका बुलिश साइन दे रहा था, क्योंकि मार्केट यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन कर रहा था। फोर्थ कंडीशन पे आता है जहाँ पे आपका PCR नीचे जा रहा है, लेकिन यहाँ पे IV ऊपर जा रहा है। IV ऊपर जाने का क्या मतलब है कि यहाँ पे रिस्क फैक्टर इंक्रीज हो रहा है। तो ये हमें बियरिश साइन देता है। बियरिश साइन क्यों देता है, इसके ऑब्जर्वेशन और एक्सप्लेनेशन को भी समझना। सबसे पहले आपको यही समझना है। ये टेबल तो आपको हो सकता है कहीं मिल भी जाए, लेकिन जल्दी ये भी नहीं मिलेगा, और उसका ऑब्जर्वेशन एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी है। ये होता तो होता क्यों है। अगर आपने किसी को बोला है कि ऐसा हो सकता है तो आपको वहाँ पे एक्सप्लेन करना आना चाहिए कि क्यों होता है, और वो को कन्विंस होना चाहिए सामने वाला, तब जाके आप ये रियल मायने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर इम्प्लीमेंटेशन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे पुट कवरिंग हो रहा, मतलब आप इसको एज अ शॉर्ट कवरिंग के रूप में समझ सकते हैं। इसके बाद क्या होता है, जैसे ही शॉर्ट कवरिंग कंप्लीट होगा, पुट कवरिंग कंप्लीट होगा, क्या होगा, मार्केट आपका वापस से गिरना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट आपका गिर रहा है, जो कि मैंने एग्जांपल जस्ट बताया था। उसके बाद मार्केट आपका थोड़ा सा ऊपर जाएगा, आइदर ये एक्सपायरी के टाइम पे ऊपर जाएगा या फिर एक्सपायरी से थोड़ा सा पहले भी ऊपर जा सकता है। ये क्या होता है, यहाँ पे आपका शॉर्ट कवरिंग होता है। जो लोग यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे सेल किए वो क्या करते हैं, बाई करके मार्केट से एग्जिट लेते हैं। वही क्या होता है, बाइंग होगा, प्राइस आपको ऊपर जाएगा, उसके बाद वापस से क्या होता है, मार्केट आपका वापस से गिरना स्टार्ट हो जाता है। तो मार्केट आपका छोटे से टाइम के लिए ऊपर जाता है, उसका हिंट हमें कहाँ से मिल रहा है, ये हमें दे रहा है अगर PCR नीचे और IV ऊपर जा रहा है, मतलब मार्केट में क्या हो रहा है, पुट कवरिंग हो रहा है। जैसे ही पुट कवरिंग कंप्लीट होगा मार्केट आपका वापस से नीचे गिरेगा। तो यहाँ पे हमें क्या हिंट दे रहा है, यहाँ पे हमें बता रहा है कि यहाँ पे ये ट्रैप है, इस ट्रैप में आपको फंसना नहीं है, इस ट्रैप को आपको अवॉइड करना है। मतलब इसके जरिए आप OPTION TRADING में ट्रैप से भी आप बच सकते हैं। तो ये हमें बहुत सारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना, बस आपको इसके इंटरप्रिटेशन को समझना, इसके ऑब्जर्वेशन को समझना, फिर आप इसका इस्तेमाल OPTION TRADING में आसानी से कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि ये सारा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर इसमें कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। सो, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हो। और आपको ध्यान देना है कि हमने PCR और IV दोनों के ऊपर सेपरेट वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को भी आप देख लीजिए, उससे आपको PCR और IV के बारे में और डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। दोनों के ऊपर हमने सेपरेट अलग-अलग से वीडियो बना रखा है, जिसमें दोनों को काफ़ी डिटेल से एक्सप्लेन कर रखा है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबाना। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।